Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Vidyadhan Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ऐसी स्कॉलरशिप जिसमें विद्यार्थी ने 2024 में अगर 10वीं पास की है तो वो आप फॉर्म भर सकते हैं और उसे भारत सरकार के द्वारा 20,000 रुपये आपको दिया जाएगा। उसकी क्या प्रोसेस रहेगी सारी जानकारी XYZ बताने वाले हैं। और ये जो फॉर्म है ये ऑल इंडिया लेवल के लिए है, सभी राज्यों में इसमें आपका फॉर्म भरे जाएंगे। किस प्रकार से पूरी प्रोसेस होगी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और लास्ट टाइम जिन जिन विद्यार्थियों ने इसमें फॉर्म भरा था उनका भी पेमेंट आ चुका है दोस्तों। तो मैं पूरी कंप्लीट आपको प्रोसेस दिखाने वाला हूं। देखिए यहाँ पर इसकी गाइडलाइन को समझ लीजिए। स्कॉलरशिप अमाउंट क्या रहेगा आपका। हम स्कॉलरशिप की बात करें तो दोस्तों स्कॉलरशिप आपको 10,000 रुपये पर ईयर के अनुसार 2 साल तक आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि आपका इंपॉर्टेंट डेट क्या रहने वाली है। सबसे पहले उसके ऊपर आपको समझ लेना है। 7 जून 2024 को आपका लास्ट डेट रहेगा। इसके बाद में आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके बाद में आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, वो टेस्ट आपका 23 जून 2024 को रहने वाला है। इसके बाद में देखते हैं दोस्तों 7 जुलाई 2024 को आपका इंटरव्यू रहेगा। उस इंटरव्यू को आपको फेस करना रहेगा। उसमें अगर आप पास आउट हो जाते हैं तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल रह पाएंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आपका रिक्वायरमेंट जो डॉक्यूमेंट है वो उसकी बात कर लेते हैं। तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट स्कैन होंगे और आपको फोटोकॉपी लेकर के जाना रहेगा, राइट। तो यहाँ पर देखते हैं 10th की मार्कशीट ओरिजिनल मार्कशीट होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म में अवेलेबल रह पाएंगे। एक फोटोग्राफ लगेगा और इनकम सर्टिफिकेट आपको देना होगा, ठीक है। इसके बाद ही आपका फॉर्म को एक्सेप्टेबल माना जाएगा। और यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों, किसी भी प्रकार की कोई आपको क्लियरेंस लेनी है, किसी भी प्रकार का आपको कोई कंफ्यूजन हो तो यहाँ पर आपको जीमेल आईडी भी दी गई है, उनकी वेबसाइट भी दी गई है और ये फ़ोन नंबर भी दिए गए हैं। आप चाहें तो फ़ोन लगाकर बात कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे कौन कौन से स्टेट में अभी फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, तो वो भी हम प्रोसेस पूरी कंप्लीट समझ लेते हैं। सबसे पहले आपको ऑलरेडी रजिस्टर्ड इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। आपके पास आईडी तो होगा नहीं इस साल की, तो करना क्या रहेगा, सिंपली आपको यहाँ पर देखेंगे रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर स्टूडेंट या स्पॉन्सरशिप, तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक करना, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि आपकी जो आपका नाम है, फर्स्ट नेम आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद में आपका लास्ट नेम यहाँ पर आपको डाल देना है। जीमेल आईडी यहाँ पर इंटर करना रहेगा। इसके बाद में यहाँ पर आपका कौन सा डोमेन है, जीमेल है, याहू है, जो भी कुछ है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है ड्रॉप करके, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आपको पासवर्ड बनाना रहेगा। पासवर्ड में कैसा बनाना रहेगा, जो भी आपका नाम है @ लगा के 123 लिखना रहेगा। दोनों बार आपको कंफर्मेशन करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो रजिस्टर्ड हो जाएगा, राइट। अब दोस्तों देखना ये है कि यहाँ पर आपकी जीमेल आईडी और जो पासवर्ड है उसे डाल करके आप लॉगिन कर लेंगे। लेकिन उससे पहले एक बात ध्यान रखिएगा, आपकी जीमेल पर एक एक्टिवेशन लिंक आएगी, उस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। उसके बाद में ही आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, राइट।
दोस्तों यहाँ पर हम लॉगिन करने के बाद देखेंगे कि ये तमाम जितने भी राज्य है इसमें, जैसे आंध्र प्रदेश, बिहार, तेलंगाना या फिर केरला, उत्तर प्रदेश, पुडुचेरी, इसके बाद में कर्नाटक, तमिलनाडु, लद्दाख, इसके बाद झारखंड, वेस्ट बंगाल, गोवा, ये जितने भी तमाम जितने भी राज्य इसमें आ रहे हैं इसमें अभी आप अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपका इसमें यहाँ पर राज्य नहीं आ रहा है तो ये ध्यान दीजिएगा कि आपका जो राज्य जो छूट गया है उसके लिए थोड़ा सा समय आपको बाद में दिया जाएगा, राइट। तो यहाँ पर हम किसी भी एक राज्य को उठा लेते हैं जिसमें हमारे पास डेटा हो उसका, ठीक है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे इसको स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे जैसे हमारे पास उत्तर प्रदेश का डेटा है तो हम यहाँ पर अप्लाई now वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने डेट भी लिखी रहेगी, राइट। अब यहाँ पर देखना है आपको कि यहाँ पर इंटरव्यू का प्लेस आपको किस प्रकार से रखना, ऑनलाइन रखना है या आप सिलेक्टेड लोकेशन के अनुसार रखना है। अगर आप ऑनलाइन रखते हैं तो ऑनलाइन के अनुसार भी आप अपना इंटरव्यू दे सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं आपका ये प्रोसेस तो कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पर आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, जेंडर जो भी है आपको सिलेक्ट करना रहेगा, राइट। इसके बाद में पर्सनली आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको सेलेक्ट करना रहेगा, राइट। इसके बाद में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है 10th की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको सबमिट करना रहेगा। और आपका जो व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपका जो नंबर है वही आपका व्हाट्सअप नंबर है तो आपको सेम एज नंबर इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपका जो व्हाट्सअप नंबर है वो अलग है तो आपको नो वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना, राइट। तो यहाँ पर जो है येस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो एक जैसा प्रोसेस हो जाएगा। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो आपको येस और नो में आपको यहाँ पर ऑप्शन देना रहेगा। इसके बाद में यहाँ पर अगर आपके पास अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो यहाँ पर दे सकते हैं। जो भी आपका एड्रेस है, गांव का नाम, शहर का नाम, पोस्ट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, इसके बाद स्टेट क्या है, सब कुछ आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना रहेगा। परमानेंट एड्रेस और आपका प्रेजेंट एड्रेस दोनों एक जैसे हैं तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, राइट। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपका फादर की और मदर की पूरी डिटेल आपको देना रहेगा। फादर का नाम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, मदर का नाम यहाँ पर टाइप कर देना है, फादर के मोबाइल नंबर टाइप करना है, मदर का मोबाइल नंबर टाइप करना है, ऑक्यूपेशन क्या करते हैं, क्या काम करते हैं वो आपको देना, मदर के ऑक्यूपेशन क्या है, फादर की एजुकेशन कितनी है वो है आपको यहाँ पर दिखाना है, क्या एजुकेशन मदर की है वो आपको यहाँ पर दिखाना रहेगा। इसके बाद में यहाँ पर बात आती है आपका 10th class की मार्कशीट की, तो यहाँ पर आप कौन सी इंस्टीट्यूट से आपने पास आउट किया है, इसके बाद स्कूल का नाम क्या है, टाइप क्या है, ये सब आपको दिखाना रहेगा। कौन सी ईयर में आपने पास आउट किया, राइट, आपको 2024 ही सिलेक्ट करना रहेगा, ठीक है। इसके बाद में मीडियम क्या रहेगा वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। बोर्ड कौन सा है, बोर्ड आपको आपके अनुसार सेलेक्ट करना है, CGPA या फिर ग्रेड पे है तो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देखना है आपको कि 11th class और 12th class में आप इंटर में कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं, आर्ट लेना चाहते हैं या फिर बायोलॉजी, कॉमर्स, डिप्लोमा, जो भी कुछ आप करना चाहते हैं वो सब्जेक्ट आपको यहाँ पर चॉइस करना चाहिए, ठीक है। जैसे हमने कॉमर्स सेलेक्ट किया, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन, जो आपकी इंस्टीट्यूशन है जहाँ से आप करना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना रहेगा, राइट। इसके बाद में कौन से ईयर में आप पास आउट हुए हैं वो आपको यहाँ पर दिखाना रहेगा, तो आपने यहाँ पर जो भी आपका जो सन है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर जो देखेंगे कि पूरी जानकारी आपको देना है। इंस्टीट्यूट कॉन्टैक्ट नंबर की बात करें, इंस्टीट्यूट में किसी का भी आप प्रिंसिपल का नंबर दे सकते हो, किसी का भी नंबर दे सकते हो। यहाँ पर देखेंगे एड्रेस, तो एड्रेस किसका रहेगा, यहाँ पर इंस्टीट्यूशन का ही एड्रेस रहेगा। फर्स्ट तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे हम कि जो आपका एड्रेस है, एड्रेस की बात करते हैं कि आपका 11th class में कौन सा एड्रेस है, यानी कि स्कूल कौन से स्कूल से आप कर रहे हैं, तो इस स्कूल का आपको यहाँ पर एड्रेस डाल देना है। इसके बाद में यहाँ पर लाइन 2 में भी आपको पूरा एड्रेस डालना रहेगा। कौन से मीडियम से करना चाहते हैं वो मीडियम आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कि आपका यहाँ पर टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशन की बात करते हैं, गवर्नमेंट टाइप है, एडेड है या फिर प्राइवेट है या जो भी कुछ हो, तो इनमें से जो भी कंडीशन आपकी बनती है उसके अनुसार आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जो भी सिटी आपकी यहाँ पर है उस सिटी का नाम आपको टाइप कर देना है, राइट। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे पीयूसी बोर्ड की बात करते हैं, बोर्ड आपका सेंट्रल है या फिर स्टेट है, जो भी कुछ बोर्ड है आपका यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो भी डिस्ट्रिक्ट आपका है उस डिस्ट्रिक्ट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में पिन कोड जो भी है उसे आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, राइट। इसके बाद में यहाँ पर आगे बढ़ देंगे, यहाँ पर आपके सामने रहेगा family income and house detail. तो आपकी बात करते हैं कि आपका जो, इसको बड़ा ही गौर से समझना दोस्तों, फैमिली इनकम की बात करें तो फैमिली इनकम में आपका 12,000 आप साल भर में कमाते हैं या 12,000 से ऊपर है आपका जो है 1 लाख रुपए ईयर या फिर 2 लाख रुपए पर ईयर या फिर 3 लाख रुपए पर ईयर, जो भी आपकी इनकम है पर ईयर की वो आपको यहाँ पर दिखाना रहेगा, राइट। इसके बाद में यहाँ पर देखें फैमिली मेंबर आपका Vidyadhan Scholarship में कितने मेंबर आपका यहाँ पर यूज कर रहे हैं या अभी तक आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो अगर यहाँ पर कोई नहीं कर रहे हैं तो आपको जीरो कर देना, राइट। इसके बाद में यहाँ पर आगे बढ़ जाना है। अदर डिटेल की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर अदर डिटेल की बात में यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन रहेगा, अगर आपने स्कूल में किसी भी प्रकार का कोई आपने हिस्सा लिया है, कोई सी भी आपने किसी एक्टिविटीज़ में आपने हिस्सा लिया है, कोई आपने अलग से कुछ कोर्स किया है या जैसे आपने कोई स्पोर्ट्स में कुछ का आपने हिस्सा लिया है, तो वो आपको यहाँ पर दिखाना रहेगा। अगर कुछ भी नहीं है तो आपको यहाँ पर नो कर देना है, राइट। हॉबीज़ में आपकी क्या हॉबीज़ वो आपको दिखाना रहेगा, अगर कुछ नहीं है तो आपको नो कर देना है। यहाँ पर अचीवमेंट की बात करें तो यहाँ पर अचीवमेंट में जो भी आपका अचीवमेंट है, अगर आपने इस साल में या इससे लास्ट टाइम में अगर कोई सा अचीवमेंट लिया है, किसी भी प्रकार का आपको कोई पुरस्कार मिला है, तो वो आपको यहाँ पर दर्शाना है। अगर नहीं है तो आप सिंपली इसे नो कर देना है। ये नो नो आपको टाइप करना हो क्योंकि ये कंपलसरी है, रेड यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, ये भरना जरूरी रहेगा तो आप नो कर दीजिएगा। एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन भी आपको फिल करना होगा।
जैसे आपके एजुकेशन के अलावा आपने कोई से भी और अदर एजुकेशन कुछ कर रहे हैं, एडिशनल कोर्स कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर उसका पूरा डिटेल देना होगा। नहीं है तो ये कंपलसरी नहीं है दोस्तों, इसे आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि how did you hear about Vidyadhan scholarship, इस स्कॉलरशिप के बारे में आपको कहाँ से पता चला है, राइट। तो यहाँ पर आपके सामने NGO, newspaper, relative, friends वगैरह, स्कूल टीचर या फिर सोशल मीडिया। तो आप सोशल मीडिया का अगर उपयोग करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन रहेगा। आप मेरे यूट्यूब का चैनल का नाम लिख सकते हैं MICRO ONLINE SERVICE आस्टा, और आगे यहाँ पर लिख दीजिएगा यूट्यूब सोशल मीडिया, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये लिख करके यहाँ से आगे बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन हमने जैसे नाम दे दिया है, इसके बाद में यहाँ पर अब मैंडेटरी वाली जो फील्ड रहेगी वो क्या रहने वाली है, यहाँ पर आपको देखना रहेगा। 10th की मार्कशीट ओरिजिनल स्कैन करना होगा, फोटोग्राफ विथ आपका जो है कलरफुल होना चाहिए, प्लेन बैकग्राउंड में होना चाहिए, दूसरा कोई सा बैकग्राउंड में रहेगा तो रिजेक्ट हो जाएगा। इनकम सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना रहेगा, 3 साल से पुराना इनकम सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इसी प्रकार से पूरी डिटेल कंप्लीट होने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके पास में एक रेफरेंस नंबर आएगा, उसे नोट डाउन करके रख लेना है। इसके बाद में आपके पास इंटरव्यू के लिए आपके पास ऑप्शन रहेगा, इंटरव्यू आपको ऑनलाइन ही रहेगा। अब दोस्तों सिलेक्शन के लिए क्या प्रोसेस रहेगी वो सुन लीजिएगा। सिलेक्शन के लिए आपके पास मोबाइल पर मैसेज आएगा, जीमेल पर मैसेज आएगा या फिर आपके पास कॉल आएगा, जो भी आपका है। इंटरव्यू होने के बाद की प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। इन तीनों कंडीशन में से जो भी आपके पास फॉलो होती है उसे फॉलो कर लेना है। इसके बाद में आपको कंप्लीट होने के बाद में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना रहेगा। इसके बाद में सारी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका जो है पेमेंट आपके अकाउंट में कंप्लीटली इंटर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ।